Sahastitvwad. अस्तित्व में मानव की पहचान व सम्मान निरंतर, असीम व स्थायी है ही। इससे पता चलता है कि परिवर्तनशील चीज़ों से स्थायी चीज़ें कभी भी नहीं मिल सकती। अब मानव में मानवीयता और खुशहाली कैसे आए, इसे समझने के लिए हमारे पास मध्यस्थ दर्शन Sahastitvwad उपलब्ध है। अब मानव स्वयं जीवन के स्वरूप में होते हुए भी अज्ञानता के कारण स्वयं को शरीर माने हुए है। मानव सीमित चीज़ों से असीमित प्यास को बुझाने की कोशिश में लगा रहता है। भ्रमवश मानव स्वयं को शरीर मान लेता है, स्वयं को शरीर ही मानकर जीता रहता है। रासायनिक भौतिक वस्तुओं में मात्रात्मक परिवर्तन ही जरा दोष है, इसलिए रचना विरचना उनमें होता ही रहता है। जीवन में कोई रचना विरचना होता ही नहीं है। जीवन में होता है चेतना, चेतना में गुणात्मक विकास होता है। हमसे सही को स्वीकार करके सही जीने के प्रयास में गलती होती है और किसी भी गलती को सही करने का क्रम हमारे साथ बना रहता है और साथ में हम सही जीना भी सीखते रहते हैं। हम जब अपना सम्मान नहीं कर पाते तो हम किसी का भी सम्मान नहीं कर पाते हैं। इससे हमारा केवल जिंदा रहना हो पाता है, जीना तो नहीं हो पाता है। हमारा जीना शेष रह जाता है। हमने ज़िंदगी को प्यार से, खुशी से कैसे बिताया जाए, इसकी कोई ट्यूशन ना हमने ली है और ना बच, ना ही बच्चों को दी है और ना ही तलाशने की कोशिश की है। मानव में रूप, धन, पद, बल सभी परिवर्तनशील है, जबकि सम्मान और पहचान हमें स्थायी रूप में चाहिए और निरंतर चाहिए और असीम भी चाहिए। भ्रमवश हम अपने पहचान और सम्मान का आधार रूप, बल, धन, पद को मानते हैं। सम्मान व पहचान का आधार रूप, धन, पद, बल को मानना ही भ्रम या गलती है। इसकी गवाही में सभी राजतंत्र यह स्वीकार्य हैं कि हम मानव गलती अपराध कर सकता है। मानव की स्थिति जीव चेतना की है। इसकी गवाही में सभी ईश्वरवादी धर्मगद्दी मानव को पापी, अज्ञानी और स्वार्थी कहा है, इसी ईश्वरवाद में कहा है। हम हर स्थिति, परिस्थिति, समय, स्थान के अनुसार सभी सही को जांचते हैं। जांचने पर हमें पता चल लगता है कि सही तो यही है। सही पर ध्यान होने पर हम सही जीने लगते हैं। जीवन विद्या के परिचय शिविर में ज़िंदगी से जुड़े ऐसे तमाम प्रश्नों के हमारे हमें सभी सवालों के जवाब मिलते हैं, जिससे हमें जांचने के लिए सही उपलब्ध हो जाता है। हम वस्तुओं की उपयोगिता, सदुपयोगिता को समझकर नियम और व्यवस्था पूर्वक जी कर निरंतर सुखी हो पाते हैं। हमारी ज़िंदगी सही मायने में शानदार हो जाती है। वह खूबसूरत मंजिल के इस खूबसूरत सफ़र में यदि हम सब साथ साथ चलने लगते हैं, जीवन विद्या शिविर से हम सभी ज़िंदगी के इस सफ़र को समझने के लिए एक दूसरे के पूरक हो जाते हैं। हमारा दूसरों की कमी या अयोग्यता से प्रभावित ना होना ही हमारी अपनी योग्यता है। हम दूसरों को भी भाव देकर उनके भी भाव व विचारों के उनके नियंत्रण में होने में सहयोगी हो जाते हैं। जब हम स्वयं में या अपने में सही मानसिकता होने पर ही विश्वासपूर्वक जीते हैं, जब हमारे अपने भाव व विचार हमारे नियंत्रण में होते हैं, तब हम दूसरों की कमी या अयोग्यता से प्रभावित नहीं होते हैं। हमें सही के विकल्प की आवश्यकता है। हम कभी भी गलतियों से नहीं सीखते हैं। हमें सही उपलब्ध होने पर जब हमारे सामने सही का संदर्भ होता है, तब उसे हम स्वीकार करते हैं। जब कोई भी परिवार दूसरे परिवार से प्रभावित हुए बिना अपनी आवश्यकताओं का निर्धारण करते हैं, तभी परिवार की आवश्यकताओं का सही सही निर्धारण होता है। भ्रम को आप झूठ मानोगे या नहीं, खाली हाथ आए और खाली हाथ जाएँगे, ये शरीर की बात कर रहे हैं, जीवन ज्ञान की नहीं। इसका प्रमाण दे दिया या नहीं? जीवन ज्ञान ईश्वरवादी परंपरा में नहीं था। अस्तित्व के कुछ भाग को विज्ञानियों ने सच माना, कुछ भाग को ईश्वरवादियों ने सच माना। दोनों अधूरे होने के कारण प्रमाणित नहीं हो पाए, संकटग्रस्त हुए, इसलिए विकल्प की जरूरत आ गई। सत्ता अपरिणामी है। जीवन विकासपूर्वक अपरिणामी हुआ है। मनुष्य आदिकाल से अमरत्व को खोजता रहा है। शास्त्र में लिखा है कि अमरा निर्जरा देवा स्त्रीदशा विबुधा सुरः। अमरकोश प्रथम कांड 1.1.13। मनोरंजन के समय गंवाने को छोड़कर अपने लक्ष्य को पहचान पाते हैं। सही समझ कर हमें सही अपने सही निर्णय लेने की क्षमता पर विश्वास आ जाता है। जानने में कितना दम है इस बात को समझ पाते हैं और हमारी मानने से जांच कर जानने की यात्रा शुरू होती है। हम ज़िंदगी के सुहाने सफ़र में अपनी ड्राइविंग सीट पर खुद बैठे होते हैं। हमारे भाव व विचार हमारे नियंत्रण में होते हैं वह हमें अनावश्यक दबाव प्रभाव से मुक्ति मिल जाती है। हम वस्तु या वास्तविकता को समझकर व जानकर स्वनियंत्रित हो जाते हैं। मानव आस्वादन करता है। मानव में निरंतर सुख की आशा में मन में आस्वादन होता है। मानव में आस्वादन तीन तरह से होते हैं। पहला आस्वादन रुचिमूलक होता है। मानव रुचिमूलक आस्वादन में इंद्रिय प्रधान या इंद्रियों से सुख ही होता है। मानव की समझ अभी अधूरी है तो वह अपनी असीमित या जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए असीमित सुविधा संग्रह में लग जाता है। फिर भी उसकी प्यास अधूरी ही बनी रहती है और वह जिंदा रहकर ही अपनी सारी ज़िंदगी गुजार देता है। समझ के बिना मानव केवल जिंदा रहता है, समझ के बाद ही मानव में जीना बनता है।
हमें विकल्प की आवश्यकता है। अस्तित्व सहअस्तित्व स्वरूपी है। सहअस्तित्व सत्ता में संपृक्त प्रकृति है। ऐसे प्रकृति चार अवस्था व चार पदों में है। इसमें विकास क्रम विकास, जागृति क्रम जागृति, ये शाश्वत प्रक्रियाएँ हैं। मानव की आवश्यकता शरीर की अलग है, जीवन की अलग है। शरीर की आवश्यकता सीमित है क्योंकि शरीर भी सीमित इकाई है, पर मानव में जीवन की आवश्यकता असीमित है क्योंकि जीवन असीमित इकाई है। मानव में दूसरा आस्वादन मूल्य मूलक आस्वादन होता है। मानव मूल्य मूलक आस्वादन में संबंध प्रधान जीता है या संबंधों से सुखी होता है। मानव में तीसरा आस्वादन लक्ष्य मूलक आस्वादन होता है। मानव लक्ष्य मूलक आस्वादन में लक्ष्य प्रधान होता है या लक्ष्य मानव लक्ष्य को पाकर सुखी होता है। मानव जीवन व शरीर के संयुक्त रूप में है। मानव में शरीर की आवश्यकता निश्चित व सीमित है। मानव में जीवन की आवश्यकताएँ भी है जो कि असीमित है। जीवन की असीम आवश्यकता असीम विश्वास, सम्मान, स्नेह, संतोष, प्रेम पाकर ही पूरी होगी, असीमित वस्तुओं से नहीं। सभी व्यक्ति किसी न किसी परंपरा में डूबे ही हैं। अलग से व्यक्ति को क्यों कटघरे में लाएँ? परंपरा कहते हैं तो उसमें सभी व्यक्ति आ गए। यदि व्यक्तियों का नाम लेने बैठोगे तो कितने व्यक्तियों का नाम लेंगे? इसलिए शिकायत तो होना ही नहीं है। शरीर सहित व्यवस्था में जीते हुए सहअस्तित्व प्रमाणित होने की प्रयोजनशीलता है। अभयता में शरीर की विरचना के भय से मुक्त रहना एक भाग है। विषयों की आसक्ति से मुक्त रहना दूसरा भाग है। इस समझ के साथ जीने में आदमी के बर्बाद होने की जगह नहीं है। अमरकोश के अनुसार जो जरा या वृद्ध नहीं होता है उसको उन्होंने देवता कहा। मध्यस्थ दर्शन से अमरत्व का वास्तविक स्वरूप स्पष्ट हो गया। जीवन अमर वस्तु है। जब मानव की प्राथमिकता में मानव लक्ष्य या समाधान और समृद्धि ही होना है, मानव लक्ष्य स्पष्ट होने पर मानव संबंधों को पहचानते हुए इंद्रियों को भी नियंत्रित कर पाता है। हम मन से कैसे आस्वादन लेते हैं, यह तीनों प्रकार के आस्वादन को हम कैसे पूरा कर सकते हैं। जीवन पर विश्वास होने के साथ शरीर की उपयोगिता, सदुपयोगिता, प्रयोजनशीलता पर विश्वास होता है। समाधान समृद्धि पूर्वक जीना उपयोगिता है। समाधान समृद्धि व अभय पूर्वक जीना सदुपयोगिता है। मानव में मानसिक थकान होती है। मानव में इस मानसिक थकान का कारण क्या है? मानव में मानसिक थकान का प्रमुख कारण है समाधान का ना होना। समाधान पूर्वक समझ पूर्वक ही होता है। समझ पूरी होने पर ही मानव नित्य उत्सव पूर्वक जीता है। समझ होने पर ही हम सभी के लिए उपयोगी होते हैं। हमने अपने बच्चों की बेहतर ज़िंदगी के लिए हम अपने बच्चों की ट्यूशन्स कराते हैं, पर फिर करियर के रिज़ल्ट रूप में उनमें खुशियाँ नज़र नहीं आती। अपने मन में किसी भी तरह की शिकायत मत रखना। शिकायत मुक्त होने पर ही हम पूरे हो पाते हैं, नहीं तो वह कहीं न कहीं प्रभाव डालता ही है। इसी भ्रमित मानसिकता के कारण ही हम अपने को पूरा पहचान नहीं पाते और इसीलिए हम अपना भी पूरा सम्मान नहीं कर पाते। जिसे हम गलती मानते आए हैं, सही मायने में वे गलतियाँ नहीं हैं, वे तो समझने का क्रम है। हर परिवार अपनी आवश्यकताओं का निर्धारण कर सकते हैं। मुंडे मुंडे मति भिन्नः, कुंडे कुंडे नवम पयः, वायु पुराण। मतलब हर आदमी का अलग अलग मत होगा ही। इसी क्रम में कहा, सुनो सबकी करो मन की। इसी क्रम में कहा, खाली हाथ आए खाली हाथ जाएँगे। वह सब झूठ का पुलिंदा है, भ्रम है। मानव की असीमित आवश्यकता सीमित वस्तुओं से पूरी नहीं होती है। मानव में जीवन व शरीर दोनों की आवश्यकता को पूरी करने की विधि अलग अलग है। मानव में जीवन की आवश्यकता पूरी होने की विधि समझ है। मानव समझकर ही तृप्त पूर्वक जीता है। जैसे ही हम अपने मन में किसी के प्रति विरोध लाते हैं, हम अपना ही मार्ग अवरुद्ध कर लेते हैं। शिकायत तो होना ही नहीं है। परंपरा की समीक्षा होती है, परंपरा की हम बात करेंगे। चेतना का स्वरूप बताया, जीव चेतना, मानव चेतना, देव चेतना व दिव्य चेतना। मानव जीव चेतना पूर्वक अव्यवस्था में फंसता है, क्लेश को मोलता है, गलती अपराध को करता है। मानव की स्थिति जीव चेतना की है। हम सभी अपने बारे में या ज्ञान अवस्था के बारे में अध्ययन कर रहे हैं कि हम सब भी अपने निश्चित आचरण के लिए निश्चिंत हो जाएँ। मानव या हम सब भी सही या सत्य को समझकर निश्चिंत, निश्चित आचरण में जी सकते हैं। हमारा खुद का खुद से परिचय होता है, ज़िंदगी का मकसद क्या है, इस बात को जान जाते हैं। जानने का क्षण ही हमारे लिए मनोरंजन का क्षण हो जाता है। हम मनमानी की गुलामी से आज़ाद हो जाते हैं और हमें असुरक्षा से मुक्ति मिल जाती है। भौतिक रासायनिक वस्तुओं से आरोह अवरोह स्वाभाविक है। हर भौतिक रासायनिक वस्तु किसी अवधि के बाद विरचित हो, होनी ही है। जीवन अमर है। समाधान, समृद्धि, अभय, सहअस्तित्व पूर्वक जीने से जीवन तृप्ति मिलती है। समाधानित परंपरा में मृत्यु का शोक व भय नहीं होता। ये पूरा अस्तित्व किसी नियम के साथ है। जहाँ भी नियम है वहाँ व्यवस्था है, जहाँ नियम का पालन नहीं होता वहाँ अव्यवस्था नजर आती है। वर्तमान परिस्थितियों को देखने से तो चारों ओर अव्यवस्था ही नज़र आती है, क्योंकि हम नियम से नहीं चल रहे हैं। जीवन में जरा दोष नहीं है, परिणाम दोष नहीं है, इसलिए जरा दोष नहीं है। जीवन मात्रात्मक परिवर्तन से मुक्त है। जब तक मात्रात्मक परिवर्तन है तब तक जरा दोष है। क्या हम भी इस अव्यवस्था की भीड़ में लुढ़क रहे हैं? क्या हमारी ज़िंदगी किसी के दबाव प्रभाव में चल रही है? क्या हम अपनी ज़िंदगी के ड्राइविंग सीट में बैठे हैं या किसी और के हाथ में हमारी भगदौड़ है? यदि ऐसा है तो हम कहाँ पहुँचेंगे? ये एक सोचनीय मुद्दा है। मन किसे कहते हैं? मन कहाँ होता है? मन कैसे कार्य करता है? मन कैसे तृप्त होता है? ऐसे सभी प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए, जीवन को समझने के लिए, समझ की यात्रा में हम सभी साथ चल सकते हैं। यदि हम मानव अपने मानव होने के प्रयोजन को समझ जाते हैं तो हम कहाँ खड़े हैं इस बात को देख पाते हैं। पूर्व में कहा गया कि हमारी आवश्यकताएँ सीमित असीमित हैं और साधन सीमित है, जबकि तर्कपूर्वक इस बात को समझा जा सकता है कि मानव की शरीर सीमित है, इसलिए उसकी भौतिक व शारीरिक आवश्यकताएँ भी सीमित ही हैं। मानव केवल शारीरिक आवश्यकताओं को पूरा करके तृप्त नहीं हो सकता, ये उसके ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी है। पर देखा जाए तो ज़िंदगी की इस दौड़ में हम सीमित चीज़ों से असीमित आवश्यकताओं को पूरा करने की तलाश में सदियाँ बिता चुके हैं और समझ के अभाव में, और यदि अपनी मानसिकता पर काम नहीं किया जाए तो न जाने कितनी ही सदियाँ फिर से गुजर जाएँगी। ऐसे ही हम पेड़ पौधे, वनस्पति, वृक्ष, लता, बेल, झाड़ी, घास, शाक आदि या प्राण अवस्था का अध्ययन करके उनके आचरण के लिए भी निश्चिंत हो गए हैं। भौतिकवादी परंपरा यह दिया, उससे यह सद्घटना और यह दुर्घटना हुआ। आदर्शवादी परंपरा हमको यह दिया, उससे यह सद्घटना और यह दुर्घटना हुआ। परंपरा की समीक्षा करने में चूकना नहीं, व्यक्ति को शिकायत का आधार बनाना नहीं है। मृत्यु क्या है? मृत्यु के भय से कैसे मुक्त हो सकते हैं? मृत्यु एक घटना है, रचना का विरचना होने की घटना ही मृत्यु है। प्राणपद चक्र में मृत्यु घटना नियति है। प्राणावस्था में रचना विरचना होना नियम है, जिसकी परंपरा है। सही को छोड़ के आदमी बर्बाद होने के अलावा क्या होगा? सत्य से मिथ्या पैदा नहीं होता है, असत्य पैदा नहीं हुआ है। अस्तित्व में कुछ भी असत्य नहीं है। Sahastitvad रूपी सह अस्तित्व में असत्य का कोई स्थान ही नहीं है। हम सभी जीव जंतु, जानवर, पालतू, जंगली, भूमि पर रहने वाले, पानी में रहने वाले, आकाश में उड़ने वाले सभी प्रकार के जीव अवस्था का अध्ययन करके हम उस, उनके निश्चित आचरण के लिए निश्चिंत हो चुके हैं। धरती के स्वयं स्फूर्त होकर स्वयं को सुधारने की प्रक्रिया को हम सभी देख पा रहे हैं। धरती के स्वयं स्फूर्त प्रक्रिया से स्वयं को सुधारने की प्रक्रिया को हम सभी समझ पा रहे हैं। धरती स्वयं स्फूर्त सुधार की प्रक्रिया के समय को हम सभी कोरोना काल कह रहे हैं। शास्त्रों में जो ब्रह्म सत्य व जगत मिथ्या लिखा है, यह गलत है। इसकी जगह ब्रह्म सत्य व जगत शाश्वत होना है। इस तरह वेद विचार भी अस्वीकृत होता है। धरती के अंदर या गहराई में मिलने वाले सभी खनिज और कोयला आदि धरती पदार्थ धरती के बने रहने के लिए आवश्यक है। इन सभी पदार्थ का हमने दुरुपयोग भी किया। अब धरती में अपने आप से अपने को ठीक करने का कार्यक्रम चल रहा है। धरती में अपने से अपने को दुरुस्त करने का समय चल रहा है। धरती का अपने को संभालने की प्रक्रिया चल रही है। जब भी जहाँ भी शरीर यात्रा करेंगे उसमें सफल होंगे यह रहता है। जीवन को नहीं समझने तक ही मृत्यु का भय है। आदर्शवाद में आत्मा का अमरत्व प्रतिपादित है। यहाँ मौलिक परिवर्तन है, जीवन का अमरत्व का प्रतिपादन है। जीवन पर विश्वास हो जाने पर शरीर की विरचना से लगने वाला भय समाप्त हो जाता है। चार विषयों के प्रति आसक्ति भी उसी के साथ समाप्त हो जाती है। आसक्ति नहीं होना चाहिए यह सभी कहते हैं, पर आसक्ति से मुक्ति कैसे होगा? जीवन पर विश्वास होने से आसक्ति से मुक्ति है। अपने को समझकर ही हम सभी मानवों को भी समझ पाते हैं कि हर मानव सुखी होना चाहते हैं और सभी एक दूसरे को सुखी करना चाह, करना ही चाहते हैं। यह समझकर ही हमें सभी मानवों से अपनापन लगने लगता है। सभी मानव अपने होने का भाव जागता है। यह समझकर ही हम अपने पराये की मानसिकता से मुक्त हो जाते हैं। अपने पराये की दीवारें टूट जाती हैं। इस धरती को बनने में अपने आप में बहुत श्रम लगा है। इस धरती के बनने में हमारा कोई भी योगदान नहीं है। अब हमें केवल धरती को बनाए रखने के लिए श्रम करना है। धरती रहेगी तभी धरती पर हम रहेंगे। धरती की सतह पर ही हमारे लिए आवश्यक सभी चीज़ें उपलब्ध हो जाती हैं।
अस्तित्व के नियमों के अनुरूप जी कर ही हम सुखी होते हैं। हम सभी व्यवस्था को समझने और व्यवस्था को समझकर जीने की ओर बढ़ रहे हैं। हम सभी अपने को समझ पाते हैं कि हम सुखी होना चाहते हैं और सभी को सुखी करना ही चाहते हैं। हमने मिट्टी, पत्थर, मणि, धातु आदि पदार्थ वस्तुओं का बहुत अच्छे से अध्ययन किया है। पदार्थों का अध्ययन करके हम पदार्थ के आचरण के लिए आश्वस्त हो गए कि इसका आचरण निश्चित है। यह पूरा अस्तित्व एक नियम से चल रहा है। पूरे अस्तित्व का चलने का नियम है। इसी तरह अस्तित्व में हमारे सही जीने का भी नियम है। हम सभी अस्तित्व के नियमों को समझते हैं। अस्तित्व सहज नियमों की समझ के अनुसार जीते हैं। ज्ञान ही अनुभव काल में आनंद है। ज्ञान ही सर्वत्र एक सा अनुभव में आने के कारण ईश्वर है। ज्ञान में ही समस्त क्रियाएँ संरक्षित व नियंत्रित होने के कारण यह लोकेश है। ज्ञान ही सर्वत्र एक सा विद्यमान होने के कारण व्यापक है। ज्ञान ही चैतन्य के साथ चेतना है। ज्ञान ही आत्मा से सूक्ष्मतम होने के कारण परमात्मा है। प्रत्येक मानव बौद्धिक समाधान एवं भौतिक समृद्धि चाहता है। सदा सदा प्रकृति के होने व न होने के स्थलों में सत्ता का ही वैभव है। सत्ता जड़ व चैतन्य में पारदर्शी व पारगामी है। सत्तामयता को ही परमात्मा, ईश्वर, लोकेश, चेतना, निरपेक्ष ऊर्जा, पूर्ण, व्यापक आनंद संज्ञा है। कृतज्ञता से गौरवता, गौरवता से सरलता, सरलता से सहजता, सहजता से मानवीयता, मानवीयता से सहअस्तित्व, सहअस्तित्व से कृतज्ञता होती है। सभी मानवों में शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, इंद्रियों की आवश्यकता सामायिक है। क्षुधा या भूख व पिपासा या प्यास सामायिक है। संपूर्ण उपभोग सामायिक है। सामान्य आकांक्षा व महत्वाकांक्षा की वस्तुओं का उपयोग, उपभोग, उपयोग सामायिक है। विनिमय सामायिक है। वस्तु व सेवा का नियोजन सामायिक है। मानव में वर्ग विहीनता जन्म से होता है। केवल उत्पादन ही मानव जीवन के लिए सर्वस्व नहीं है। मानव में शरीर की आवश्यकता निश्चित व सीमित है। शरीर की आवश्यकता पूर्ति के लिए साधन भी पर्याप्त है। व्यक्ति का व्यक्तित्व न्यायप्रदायी क्षमता से प्रदर्शित होता है। मानव मानव के साथ सुखी होने के लिए ही व्यवहार करता है। मानव धर्म एक, समाधान अनेक। मानव जाति एक, कर्म अनेक। ईश्वर एक, देवता अनेक। धरती एक, राज्य अनेक। जीने देना ही जीना है, जीने दो और जियो। समझना ही देखना है, देखना ही समझना है। प्रत्येक मानव भव भय भय मुक्ति के लिए प्रयासरत है। अखंड सत्ता ईश्वर परमात्मा जागृत मानव में से के लिए कार्य व्यवहार काल में नियम, विचार काल में समाधान, आचरण काल में न्याय, अनुभव काल में आनंद के रूप में प्राप्त है। मानव मूल्यों में जीता है, मूल्यविहीन मानव नहीं है। मानव में अखंडता के लिए मानवीयता ही एकमात्र शरण है। विनिमय मानव जीवन की अनिवार्य प्रक्रिया है। सत्ता में अनुभव करने के लिए सबके पास समान अवसर है। अस्तित्व में समाधान ही समाधान है। अस्तित्व में सुख ही सुख है। दुखी होना हमारी समझ में कमी की सूचना है। समझ अधूरी होने से कोई घटना हमें दुख जैसी लग लग सकती है, जबकि हर घटना से हमें आगे ही बढ़ते रहना है। प्रत्येक शिशु जन्म से ही न्याय का याचक, सही कार्य व्यवहार करने का इच्छुक व सत्यवक्ता होता ही है। नित्य ही सदा सदा एक सा विद्यमान है। सत्य ही सदा सदा एक सा भासमान है। शुद्ध ही सदा सदा एक सा सुखप्रद है। बुद्ध ही सदा सदा एक सा बोधगम्य है। अस्तित्व में प्रत्येक इकाई स्वयं में व्यवस्था है, वह समग्र व्यवस्था में भागीदार है। जो घटनाएँ स्वयं के लिए वेदना का कारण है, वही घटनाएँ दूसरों के लिए भी वेदना का कारण है। ऐसी स्वीकार क्षमता ही संवेदना है। संज्ञानीयता में संवेदनाएँ नियंत्रित होती हैं। हम सभी सही दिशा में तो चल रहे हैं। हम सभी सुखी होना ही चाहते हैं। हम सभी एक दूसरे को सुखी करना ही चाहते हैं। हम सभी अपने में इतनी योग्यता चाहते हैं कि हम भी सुखी रह पाएँ और सभी को सुखी रख भी पाएँ। हम सभी में इतनी योग्यता है ही। बस ये महत्वपूर्ण है कि इस बात पर हमारा ध्यान चला जाए। मानव संबंधों सहित ही जन्म लेता है। संबंध विहीन मानव नहीं है। मानव का अकेले में कोई कार्यक्रम नहीं है। व्यवहार के बिना मानव का कार्यक्रम सिद्ध नहीं होता है। मानव सुखधर्मी है। मानव का धर्म सुखी होना है। हमारे सुखी या दुखी होने का कारण हम स्वयं ही होते हैं। जिसके पास जो होता है वह उसे बांटता है। पदार्थ अवस्था या मिट्टी, पत्थर, मणि, धातु की सृष्टि अविकसित सृष्टि है। प्राण अवस्था या वनस्पति, पेड़ पौधे की सृष्टि अल्प विकसित सृष्टि है। जीव अवस्था या जीव जंतु, पशु पक्षियों की सृष्टि अर्ध विकसित सृष्टि है। ज्ञान अवस्था या मानवों की सृष्टि पूर्ण विकसित सृष्टि है। साधन व संपत्ति के साधन व स्थान के संपत्तिकरण के अभाव में उसकी वितरण व्यवस्था सुलभ हो जाएगी, जिससे प्रत्येक व्यक्ति के लिए साधन व स्थान का अभाव नहीं रहेगा। अपव्यय से रहित जीवन में अधिक साधन व अधिक स्थान स्वयं में पीड़ादायक सिद्ध है। अधिक साधन व अधिक स्थान को संग्रह करने के मूल में भय की पीड़ा व अपव्यय के आग्रह का अनिवार्य रूप में रहना पाया जाता है। व्यवहार मानव जीवन का अविभाज्य अंग है या मानव व्यवहार विहीन नहीं है। स्वयं से वियोग न होना ही स्वत्व है। मानव का भौतिक शरीर अमर नहीं है। मानव के द्वारा किया गया संग्रह व संपत्तिकरण स्वयं शरणशील है। स्थान व वस्तुओं का संपत्तिकरण अस्थायी है। भ्रमवश संपत्तिकरण ही समाज को सामाजिकता से वंचित करता है। भ्रमवश ही मानव ने वस्तु का संग्रह व स्थान का संपत्तिकरण का प्रयास किया है, जो सफल नहीं हुआ। मनाकार को साकार करने वाला व मनस्वस्थता का आशावादी व इसे प्रमाणित करने वाला ही मानव है। समझने या सुखी होने के लिए एक ही से अधिक मानवों के एकत्र होने के लिए श्रम नियोजन ही व्यवहार है। सभी या छह ओर से सीमित पदार्थ या पिंड ही इकाई है। अखंड या व्यापक वस्तु में सभी इकाइयाँ अविभाज्य रूप में वर्तमान है। ज्ञान में ही प्रकृति संपृक्त होने के कारण यह निरपेक्ष ऊर्जा है। ज्ञान ही अपरिणामी होने के कारण पूर्ण है। ज्ञान का उद्घाटन Sahastitvad में अनुभव ही है। अनुभव ही Sahastitvad में अनुभव। ज्ञान ही Sahastitvad में अनुभव सहज अध्ययन है। ज्ञान ही विवेक व विज्ञान रूप में प्रमाण है। ज्ञान ही मानव सहज मौलिकता है। ज्ञान ही अनुभवपूर्वक अभिव्यक्ति है। मानव जीवन व शरीर के संयुक्त रूप में है। मानव में जीवन अमर है। मानव में जीवन का अमरत्व है। मानव में शरीर का नश्वरत्व है। हमको हमारी योग्यता से परिचय होना जरूरी है, तभी हम सुखी रह सकते हैं व सभी को सुखी कर सकते हैं। हम सभी को सुखी कर सकते हैं। हम सभी अक्षय बल व अक्षय शक्ति संपन्न है। हमें अपना लक्ष्य तय करना भी आवश्यक है। हम सही लक्ष्य के साथ होंगे तभी सही दिशा में जाएंगे। हम सभी अपने लक्ष्य को समझे व लक्ष्य के साथ साथ आगे बढ़े। हम सभी तैयारी करते हैं कि हम और सुखी होंगे, पर हम सभी और दुखी हो जाते हैं। इसका मतलब हमारे मानने में ही गलती है। हमने कुछ गलत मान के रखा हुआ है। हमें हमारे मान्यताओं को ही ठीक से जांचने की ज़रूरत है।
श्रम के क्षोभ में ही विश्राम की तृषा है। समस्त श्रम विश्राम के लिए है। श्रम का विश्राम है ही। समस्त गति गंतव्य के लिए है। गति का गंतव्य है ही। समस्त श्रम से गति व समस्त गति से परिणाम है ही। परिणाम की ही निरंतरता है। यही परिणाम का अमरत्व है। संबंधों में कर्तव्य व दायित्व निश्चित व सीमित है। संबंधों में सभी कर्तव्य व दायित्व को पूरा किया जा सकता है। प्रकृति में जड़ व चैतन्य केवल दो प्रकार की इकाइयाँ हैं। सभी जड़ व चैतन्य इकाइयाँ सत्ता में डूबी, भीगी व घिरी हुई हैं। सभी इकाइयों के सत्ता में डूबा, भीगा व घिरा हुआ होना ही संपृक्तता है। सभी इकाइयाँ सत्ता में संपृक्त हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। हम एक दूसरे की सुख होने पर खुश हो पाते हैं। हम अपने में बहुत गहरे से इसे देख पाते हैं कि हम में से कोई भी दुखी है तो हम खुश नहीं हो पाते हैं। किसी भी भूमि पर पूर्ण सृष्टि तभी संभव है जब वह अपने में आवश्यक संपूर्ण रस, उपरस व वायु से समृद्ध हो जाए। इस प्रकार से इस असीम अवकाश में अनंत भूमि अपनी प्रगति के अनुसार पूर्ण विकसित, अर्ध विकसित, अल्प विकसित व अविकसित अवस्था में है। रस उपरस का प्रमाण रासायनिक क्रियाकलाप व वैभव के रूप में है। जड़ व चैतन्य इकाइयाँ अनंत है। मानव को जिसके गिनने की आवश्यकता नहीं बनती है, यही अनंत है। मानव जिसको गिनने में असमर्थ है, यही अनंत है। संख्या में अग्राह्य क्रिया ही अनंत है। विश्राम के लिए ही इस पृथ्वी पर मानव अपने महत्व को जानने व पहचानने के प्रयोग व प्रयास में व्यस्त है। एक से अधिक मानवों के एकत्र होना ही परिवार, समूह, समुदाय व अखंड समाज है। अकेले में मानव के जीवन में कोई कार्यक्रम, व्यवहार व उत्पादन नहीं होता है। इस पृथ्वी पर मानव अधिकतम विकसित इकाई है। मानव से विकसित इकाई इस पृथ्वी पर नहीं है। मानव ही सभी इकाइयों का ज्ञाता है। नासमझ या भ्रमित मानव कर्म करने में स्वतंत्र होते हैं, परंतु फल भोगने में परतंत्र होते हैं, जबकि समझदार या जागृत मानव कर्म करने में भी स्वतंत्र होते हैं और फल भोगने में भी स्वतंत्र होते हैं। सामाजिकता से आवश्यकता, आवश्यकता से प्रयोग व उत्पादन, प्रयोग व उत्पादन से अर्थोपार्जन, अर्थोपार्जन से उपयोग, सदुपयोग व प्रयोजनशीलता, उपयोग, सदुपयोग व प्रयोजनशीलता से व्यवहारिकता, व्यवहारिकता से मानवीयता, मानवीयता से सामाजिकता है। सामाजिकता अखंडता के अर्थ में सार्थक है।
अपनी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई की सीमा में क्रियाशील इकाइयाँ ही जड़ इकाइयाँ हैं। अपनी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई की सीमा से अधिक स्थली में पुंजाकार में क्रियाशील इकाइयाँ ही चैतन्य इकाइयाँ हैं। मानव चेतना में जीव चेतना विलय होता है। मुझे समाधि संयम पूर्वक अनुभव हुआ है। अध्ययन विधि में समाधि का विकल्पात्मक मार्ग दिए हैं। सीधे सीधे संयम काल में मुझे जो अध्ययन हुआ वह आपको अध्ययन करा रहे हैं। जबकि यह बात आपको समझ में आता है तो अध्ययन के प्रति आपका गंभीर होना बन जाता है। समझ कर ही हम मानव समाधान, समृद्धि, अभय व सहअस्तित्व पूर्वक जी पाते हैं। समझ के प्रमाणित होने की यह जगह है और कहीं भी नहीं। समझे हैं तो ऐसे जी पाएँगे, नहीं समझे हैं तो ऐसे जी नहीं पाएँगे। कार्य करने के पक्ष में जीव जानवर कुछ शब्दों को स्वीकारते हैं, किंतु वे उन शब्दों के अर्थ को समझते नहीं हैं। जैसे कुछ जानवरों को यह बताने पर कि यहाँ जाना है, जानवर वहाँ चले भी जाते हैं। सर्कस में जानवरों के नाच कूद कराते ही हैं, लेकिन हम जानवरों को सहअस्तित्व समझाएँ और वे समझ जाएँ, ऐसा होता नहीं। हम जानवरों को जीवन समझाएँ और वे समझ जाएँ, ऐसा होता नहीं। शब्द के अर्थ में सहअस्तित्व वास्तविकता के रूप में इंगित होता है, जिसको मानव या हम ही समझ सकते हैं। अब हमको यह निर्णय लेना है कि हमको जीव जानवरों जैसे कार्य करने की सीमा में जीना है या समझ की सीमा में जीना है। हम जानवरों को मानवीयतापूर्ण आचरण समझाएँ और वे मानवीयतापूर्ण आचरण करने लगे, ऐसा होता नहीं है। शब्द से इंगित अर्थ को मानव ही समझता है, अर्थ लिटरेचर में नहीं आता। इसी तरह गलती को गलती से रोकने से गलतियाँ बढ़ी हैं। मानव ने इन सारे कार्यों का फल परिणाम धरती पर ही गुजरा, क्योंकि धरती पर ही तो मानव है। अस्तित्व मूलक मानव केंद्रित चिंतन ज्ञान अग्रहार नागराज जी मध्यस्थ दर्शन। इसके बाद जब पूछा तो क्या ऐसे युद्ध रुकता है, अपराध रुकता है, गलती रुकती है, तो उत्तर मिला नहीं। हर देश की सीमाओं पर तैनात सेनाएँ या तो युद्ध करेंगी या युद्ध के लिए तैयारी करेंगी। इससे युद्ध रुका कहाँ? हजारों लाखों वर्षों से मानव ने जो कार्य किया है उसका आकलन है। मानव ने जीव चेतनावश सारे अपराध को किया या अपराधों के साथ सहमत रहा। अपराधों के साथ सहमत रहने का उदाहरण है अभी का हमारा संविधान। हमारा संविधान के साथ सभी सहमत हैं, जो मूलतः कहता है, गलती को गलती से रोको, युद्ध को युद्ध से रोको, अपराध को अपराध से रोको। इन तीनों बातों के मूल में यह अपेक्षा या मान्यता है। युद्ध से युद्ध रुकता है, अपराध से अपराध रुकता है, गलती से गलती रुकती है। विकल्प के आधार को समझते हैं। हजारों लाखों वर्षों से अभी तक मानव द्वारा किए हुए कर्म को आंकलित करते हुए इसके विकल्प को खोजा गया है। हजारों लाखों वर्षों से अब तक मानव ने जो कार्य किया है उसके फल परिणाम में धरती का बीमार होना सबको समझ में आया। न्यायपालिका ने भी अपराध से अपराध को रोकने की विधि माना है। इसका मतलब है कि एक आदमी को अपराध करने से रोकने के लिए दस व्यक्ति अपराध करना सीखे, तभी वे अपराध को रोक पाएँगे। इस विधि से अपराध बढ़ेगा या घटेगा? ईश्वरवादियों ने पहले शब्द को ब्रह्म माना, फिर आप्तवाक्य को प्रमाण माना, उसके बाद शास्त्र को प्रमाण माना। इस प्रकार कई लहर उनमें चल चुकी हैं। विज्ञान अथा से इति तक यंत्र को प्रमाण मानने में टिके हैं। ज्ञान का धारक वाहक केवल मानव है। मानव में सच या झूठ होता है, यंत्र में क्या होना है? यंत्र में क्या सच, क्या झूठ? यंत्र को चलाने वाले, बनाने वाले मानव में सच या झूठ की बात हो सकती है। यंत्र तो मानव का ही बनाया हुआ है। आध्यात्मवाद और भौतिकवाद दोनों का विकल्प बना है तो दोनों में कही हुई बातों में सुधार हो सकता है। शब्दों को सुधारे बिना कार्य व व्यवहार में सुधार नहीं हो सकता। Sahastitvwad ही आध्यात्मवाद व भौतिकवाद का विकल्प है। अस्तित्व को छोड़कर तो कुछ कहा नहीं जा सकता। अस्तित्व में ही एक भाग को लेकर ईश्वरवाद चला, ईश्वर जिसका नाम दिया, उसको जीव जगत का जिम्मेवार मान लिया। जीव जगत में सृष्टि स्थिति लय को माना, किंतु उसको माया माना। ईश्वरवाद पूरा अनुग्रहवाद हुआ। इस आधार पर किताब व शास्त्र को प्रमाण बताया। ईश्वरवाद से भक्ति विरक्ति मार्ग निकला। लोग ईश्वरवाद की डेहरी पर अपना सर झुकाए, अपनाए, अनुष्ठान किए, जीवन आजीवन अनुष्ठान किए। बहुत सारे उनमें से ईमानदार भी होंगे, बेईमान भी होंगे। ईमानदार भी जो हुए उनसे कोई ऐसा प्रमाण प्रस्तुत नहीं हुआ जो परंपरा के रूप में चल पाए। मानव परंपरा के लिए जैसे परिवार परंपरा है, जैसे मानव में सांस लेने की परंपरा है, जैसे मानव में शरीर चलाने की परंपरा है, ऐसा कुछ बात उनसे निकला नहीं।
अस्तित्व में एक भाग को लेकर भौतिकवाद भी चला। प्रकृति में सृष्टि, स्थिति, लय होने को भौतिकवाद ने भी माना। इससे यह निष्कर्ष बनता है कि विज्ञान का ज्ञान भाग गलत है, तकनीकी भाग ठीक है। विज्ञान ने मानव को जो ज्ञान होता है वह गलत है। अध्यात्मवादी व ईश्वरवादी भी ज्ञान को लेकर प्रयत्न किए, किंतु ये भी सहअस्तित्व को समझे नहीं। ईश्वरवाद ने जहाँ भौतिक व रासायनिक वस्तु को माया माना, भौतिकवाद ने उसको सच माना, किंतु उसको अंतिम सत्य नहीं माना। यह उनके साथ रखा हुआ एक आधार है। भौतिकवाद पूरा यंत्रवाद है। इस तरह यंत्र को सामने रख के ये प्रमाण बताते हैं। दर्शन सोच विचार के विकल्प को लेकर हमने स्पष्ट किया है कि विगत में अस्तित्व को पूरा न समझते हुए अस्तित्व में ही किसी एक भाग को दर्शन का आधार मानते हुए ईश्वरवाद व भौतिकवाद तैयार हुआ। विकल्प एक शब्द है। विकल्प शब्द का कुछ अर्थ है। विकल्प से मतलब है कि विगत से जो कुछ भी हमको दर्शन मिला, सोच विचार मिला, आचरण मिला, संविधान मिला, व्यवस्था मिला और जो कुछ भी मिला उसका यह विकल्प है। यंत्रवाद ने आकर अपने वर्चस्व का प्रदर्शन करते हुए आदमी को मोटार में घुमा दिया, रेलगाड़ी में घुमा दिया, एरोप्लेन में घुमा दिया, चंद्रमा का यात्रा करा दिया, इसको सच बताया। ऐसा सोचने में क्या तकलीफ है? सूर्य उष्मा सदा सदा के लिए है। सूर्य जब तक ठंडा न हो जाए तब तक अभी वैज्ञानिक ऐसा बताते हैं कि 50 करोड़ साल बाद सूर्य फैलने लगेगा और फैलते फैलते धरती को अपने में निगल लेगा। ऐसी बेसिर पैर की बातें हम वैज्ञानियों से सुनते रहते हैं। हमारे अनुसार ऐसी भी कल्पना दी जा सकती है कि सूर्य कभी चारों अवस्थाओं के साथ समृद्ध था और वहाँ के विज्ञानी ही उसको आग का गोला बनाकर अब इस धरती पर आ गए हो। अब वही काम इस धरती पर भी करने के लिए तैयार बैठे हैं। ऐसा सोचने में क्या तकलीफ़ है? हमारी कल्पना की हमारे पास गवाही तो है नहीं, न वैज्ञानियों के पास गवाही है कि सूर्य 50 करोड़ साल बाद धरती को निगल लेगा। वे कल्पना कर सकते हैं तो हम भी कल्पना कर सकते हैं, सूरज कभी ठंडा होगा क्या? हाँ, ठंडा होगा।
आज जो सूरज है, वह पहले से किसी सूक्ष्म से सूक्ष्म अंश में ठंडा हुआ ही है, ऐसा हम सभी कल्पना करते हैं। यह धीरे धीरे ठंडा होकर के भारी परमाणु बनेंगे, उसके बाद उसका धरती के स्वरूप में गठन होगा। शिष्ट परिवारों में, वेद मूर्ति परिवारों में यह नारा चला है, खाली हाथ आए और खाली हाथ जाएँगे। इससे पता चलता है कि उनको जीवन ज्ञान नहीं था। ईश्वरवाद रहस्यमय होने के कारण प्रमाण तक पहुँच नहीं पाया। जिसे हम गलती मानते आए हैं, सही मायने में वे गलतियाँ नहीं हैं, वे तो समझने का क्रम है। हर परिवार अपनी आवश्यकताओं का निर्धारण कर सकता है। शरीर सहित व्यवस्था में जीते हुए सहअस्तित्व प्रमाणित होना ही प्रयोजनशीलता है। अभयता में शरीर की विरचना के भय से मुक्त रहना एक भाग है। विषयों से आसक्ति से मुक्त रहना दूसरा भाग है। इस समझ के साथ जीने में आदमी के बर्बाद होने की जगह नहीं है। गाय का नाम रखकर बुलाने पर वह आती है, इसलिए पशु पक्षियों को हम कुछ भी सिखा पाते हैं। जीव जंतु पशु पक्षी अपनी व्यवस्था में जीते हैं। मानव भी निश्चित आचरण में जी सकता है। हम सभी कल्पनाओं को साकार कर सकते हैं। हम हमेशा मन में जो आकार बनाते हैं, मन में बने आकार को शरीर से पूरा या साकार करते हैं। हम कर्म करने की स्वतंत्रता से हर कल्पना को साकार करते हैं। कल्पनाशीलता से हम सब कुछ को समझ सकते हैं। हम जितनी चाहें उतनी कल्पनाएँ कर सकते हैं। हम कितनी भी कल्पना करें, हमारी कल्पना करने की शक्ति कम नहीं होती है। हम सभी में कल्पनाशीलता है। कल्पनाशीलता के कारण हम ही हम तरह तरह की कल्पनाएँ करते हैं। गलती, अपराध या युद्ध को न्याय से ही रोका जा सकता है, क्योंकि हम सभी के पास गलती करने का अधिकार है और सही करने का अवसर भी हमें मिला ही हुआ है। बदला लेना न्याय नहीं है, प्रतिक्रिया करना न्याय नहीं है, सजा देना भी न्याय नहीं है, वस्तुओं का समान बंटवारा भी न्याय नहीं है। अभी न्यायालय में न्याय नहीं होता है। अभी न्यायालय में केवल फैसला होता है। सभी के साथ न्याय होना मानव जाति में बहुत ही सुखद व आवश्यक प्रक्रिया है। हम सभी और अधिक सुख के साथ जीने की आशा में अनेकों कल्पना करते रहते हैं। हम सभी ज्ञानी होने की चाहना के कारण ज्ञान अवस्था में शामिल हैं। हम सभी अपने पहचानने, निर्वाह करने, मानने के साथ जानने की भी क्रिया है। हम सभी में परिणाम, बीज, वंश के साथ संस्कार की परंपरा होती है। हमें ज्ञानी होने के लिए शिक्षा की आवश्यकता होती है। हमारी समझ शिक्षा संस्कार से ही समझ पूरी होने पर ज्ञानी होकर सुखी होते हैं। हर शिशु जन्म से ही सच बोलना चाहता ही है। हर शिशु जन्म से ही सही कार्य और व्यवहार करना ही चाहता है। हर शिशु जन्म से ही न्याय पाना, न्याय करना ही चाहता है। हर शिशु जन्म से न्याय का याचक है ही, न्याय की याचना करता ही है। हर शिशु जन्म से ऐसा ही होता है। जो घटनाएँ स्वयं के लिए वेदना का कारण है, वही दूसरों के लिए भी वेदना का कारण है। ये स्वीकार करना ही संवेदना है। व्यवहार के बिना मानव का कार्यक्रम सिद्ध नहीं होता है। प्रत्येक मानव प्रकृति का अभिन्न अंग है। प्रत्येक मानव का लक्ष्य विहीन कार्यक्रम नहीं है। सुविचार, नमस्कार, अभिनंदन अभिनंदन। मध्यस्थ दर्शन, Sahastitvwad, अग्रहार, नागराज जी। यह सुविचार मानव चेतना के उत्थान के लिए, मानव कल्याण के लिए प्रस्तुत है। धन्यवाद।